लोकसभा चुनाव के आखरी चरण का कल थमेगा प्रचार एक जून को आखरी चरण की 57 सीटों पर मतदान होगा उत्रप्रदेश की तेरा लोकसभा सीटों पर होगा चुनाव साथवे चरण में फियमोधी समेथ कई बड़े दिगज मेदान में लोकसभा चुनाव के आखरी चरण का कल थमेगा प्रचार एक जून को आखरी राज्यों की 57 सीटों पर मतदान उत्रप्रदेश की तेरा लोकसभा सीटों पर होगा चुनाव साथवे चरण में फियमोधी समेथ कई बड़े दिगज मेदान में लोकसभा चुनाव के आखरी चरण का कल प्रचार थमेगा बड़ी जवानकारी हम सांजा कर रहे हैं उत्रप्रदेश की तेरा लोकसभा सीटों पर चुनाव होगा तो चुनाव के सात्वे चरण का ये रण हैं जिसमें आठ राज्यों की 57 सीटों के लिए मतदान और राज्यों और लोकसभा सीटों का हम जिकर कर रहे हैं लोकसभा सीटे यानिकी बिहार की 8 सीटों पर चुनाव और साती हिमाजर प्रदेश की 4 सीटों पर जारकन की 3 सीटों पर और इसा की 6 और पश्चुमंगाल की 9 सीटे यूपी की 13 और पंजाब की 13 दाव पर इन दिग्गजों की साख है वार नसी से एंडिये गडबंदन से पियमोधी इंडिये गडबंदन से अजयर आई मंडी से कंगिनार अनौत और इंडिये गडबंदन से विक्रमा दित्यसिंग एंडिये गडबंदन से रमी किशन और इंडिये गडबंदन से काजन निशाद मर्जापूर से अनुप्रिया पतेल और रमेश्मिन और खबर पर ज़्यादा विशलेशन करने के लिए हायाडा न्यूस के पॉलिटिकल एडिटर अमित जुड़ गई हैं अमित देखिए लोकसभाज चुनाव का ये फाइनल राउंड है और ऐसे मेकल चुनाव प्रचार भी थम जाएगा किस तरह से देखा जाए ये सात्वे चुनाव अमित देखिए सात्ना चुनावी दंगल हो चुका है देश में और एक तरह से सरकार के लिए जो जरूरी आकड़ा होता है वो उसमें सरकार तो इस आकड़े के दोरान बन गई है लेकिन सात्वा चरण महत्पून चरण है और एक जून को जो महां के मददाता इन छेतरों के 57 सीटे ऐसी है आठ राज्यों की जहां के मददाता इवियम में अपने तमाम उमीदवारों का किसमत को कैद करेंगे 904 उमीदवार चुना मैदान में हैं और सात्वे चरण में देखिए सबसे महत्पून सीट वारानसी है क्योंकि खुद परधान मंतरी नरेंदर मोदी इस सीट से तीसरी बार भाग गया जमाने के लिए वारा परधान सी बनारस या काशी आप जो भी कहिए लेकिन यह सीट जो है पूरे देश की निगाह में है और पहले भी परधान मंतरी जब शुजवात की थी 2014 से उन्होंने कहा कि मागंगा ने मुझे बुलाया है और अब तीसरे दोर में जब आकर वे तीसरी बार चुना मेदान म उत्रे हो तो उन्होंने यह का कि मागंगा ने मुझे गोद ले लिया है तो ऐसे मीं यह महत्पून सीट और पुरुवांचल की देखे तमाम सीटें और जैसा कि आपने बताया कि 13 सीटें पंजाब की हैं और 13 ही उत्तर परदेश की हैं और खास तो पर 13 पंजाब की बात करे तो 27 साल बाद देखे भाड़ते जंता पार्टी यहां से अकेले चुनाम बैदान में उत्री हुई है तो इस बार जो है वो बड़ी चुनोती भाजपा के लिए भी है अपनी जो दो तीन सीटें वे हमेशा से जीतते आये थे वो भी बचानी है और अकेले अपना दमकम कर नहीं है दो बाते और भी है क्योंकि आई एंडिया इगठबंदन देखे देश बर में चुनाव लड़ रहा है एक साथ मिलकर लेकिन पंजाब में आने के बाद आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के जो रास्ते हैं वो अलग लग दिखाई देते हैं दोनों एक दूसर के खिलाफ चुनाव मैदान में उत्रे हुए हैं तो ऐसे में पंजाब के छेतर पर पंजाब के चुनाव पर खासतोर पर निगाह हैं तेरे की तेरे सीटों पर देखिए कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के उमीदवार एक दूसरे के सामने खड़े हैं वहीं शिरोमनिय काली दल और भारती जनक्ता पार्टी भी इस वार्ट चुनाव मैदान में तो कहीं चोकों है मकाबला कहीं ते этом कों अगहीं मुकाबला देखने को मिल रहा है और साथा साथ बात करें तो हिमाचली परदेश की चार सीटोंपर चुनाव होने जा रहा है जिन्मे मंडी की और अगर बात करें तो चंडिगड की भी एक सीट है जहां से भारती जनता पायटी के वरिष्ट नेता रहे पूरु रज्येपाल लाल जी टंडन के बेटे संजे टंडन चुनाव मैदान में है उनका मुकाबला कॉंग्रेस के मनीश तिवारी से है और अगर अगर आते हैं निशाद उमिदवार उतारा है क्योंकि पहले बार भी इससे पहले एक बार उप चुना हुआ जब योगी आधितनाथ को मुक्यमंत्री बना दिया गया था उस समय निशाद उमिदवार उतारा गया था जिसने सारा समीकरन जो है बदल दिया इस छेतर का इसी तरह से गाजी के लिए ही अगर बात करें तो मैदान में उत्री हुई है पार्टली पुत्र सीट से खुद मीसा भारती चुना मैदान में उत्री हुई है लालु यादव की उत्री है मीसा और उस समय ये खास बात है मीसा के साथ भी जुड़ी हुई क्योंकि मीसा का जन्म जब हुआ था जब लालू यादव Maintenance and Internal Security Act मीसा के तहट जेल में बन थे तब मीसा का जन्म हुआ उस समय इसका नाम ही मीसा उस एक्ट के आधार पर रखा गया और मीसा भारती चुनाम मैदान में देखने वाली बात है कि क्या होगा और पश्चिम मंगाल की एक महत्मून सीट है जहां से खुद ममतब एनरजी के बतीजे अभी शेक बेनरजी चुनाम मैदान में उत्रे हुए डाइमंड हारवर से तो वहां भी विरासत की लड़ाई है वो भी देखने वाली बात है तो ऐसे में कई महत्मून सीटें देखिए इस साथ में दोर में है और देखने वाली बात है कि पहले 486 सीटों पर देश बर में छे दोर में दंगल हो चुका है अब मंगलवार को चुनाव का परिणाम आना है मंगलवार चार जून को बड़ा मंगलवार परधान मंतरी नरेंदर मोदी ने भी कहा है क्योंकि वैशाक के इस महीने में जो आते हैं मंगलवार उन्हें बड़ा मंगलवार ही कहा जाता है राजींदर जी देखिए सात्वे चरण का ये चुनाव है हम फाइनल राउंड इसे कह सकते हैं किस तरह से ये देखा जाए सात्वे चरण और आखरी चरण का ये चुनाव है देखिए लोकसवा चुनाव का ये पूरे चरण ही वैस्चा तो काफी महत पूर ने क्योंकि वो देश की सरवोच पंचाय लोगसवा का गठन करते हैं चुनाओं और वो ही नीती निर्धारन करती है देश की दिशा और विकास और तमाम जो है देश की इस्तिती का निर्धारन जो लोगसवा के जरीए ही होता है और वो ही पूरे देश को लीड़ करती है और वो इस चरण में वारा अशी से चणाव लड़ रहा है और इसके अलावा भी कई उद्यद है अब एक और भी जो है जो एक अभीनव प्रयोग हुआ कि इंडिया गटवंदन का प्रयोग किया विपक्षि ने मिलकर इंडिया गटवंदन का प्रयोग किया लेकिन पंजाब में एक प्रयोग होने जा रहा है कि देश पर में इंडिया गटवंदन है लेकिन वहां आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच को ही समझोता नहीं है वो दूसरे के खिलाब कर रहे है खुल की अलोचना कर रहे है खुब ताल ठोक रहे है और एक दूसरे को जबर्जस तरीके स क्या परिनाम देता है कॉंग्रेस पूरी तकत से चनौ लड़ रही है और पूरा खुलकर पूरी चनौती दे रही है आमाद्मी पार्टी को जबकि पूरे देस में और इस्सों में वो मिलकर लड़ रहे है साजा सीटों पर लड़ रहे है और सीटों के बठवारे से लड़ लेकिन पंजाब में खुली प्रियोक साला है तो देखते हैं उस खुली प्रियोक साला में क्या परिनाम आता है इसलिए भी यह महत्पूर हो गया परण मंतरी नरदर मोदी लड़ रहे हैं अब उन्होंने अपनी सिती बदल दी कुमा मा गंगा ने मुझे बोद ले लिया य इश्वर में बिजा है मेरा बाइलोजिकल जनम नहीं हुआ वो यह भी कहने लगे इसके बाद वो इस चरण को पूरा करके और वो कंड्या कुमारी जाने वाले हैं वहां कुछ मेडिटेसन करेंगे तो यह काफी महत्पूर हो गया है और भी इसके लावा कई तिगज जो है मैदान में है और उनके प्रतिस्टा जाव पर लगी हुई है और भारती जन्ता पार्टी तो दावा कर रही हैं कि हम पहले ही पूर भूमत हासिल कर चुके हैं और अब देखिए कि बाकी की उनको चार सो पार करेंगे अब सातवा चरण कूला करते ही तो अब यह चरण काफी मैं तूर भूमता निवाएगा कि देखते हैं किस तरह से क्या पढ़िणाम आते हैं सीट से जिस तरह से पियमोदी चुनावी मैदान में हैं तो उनके अपोजेशन में अजएर आए हैं तो कितनी मजबूती यहां पर यहां पर देखी जाए क्योंकि जमीनी सर पर हम देख रहे हैं कि भारते जंता पार्टी अभी फिलाल मजबूत नज़र आ रही है नहीं देखिये भारते जंता पार्टी अभी वैसे तो फिर मजबूती में है और विपक्ष को इसलिए एक चुट होना पराकिए वो इंडिया गर्डवर्नेंट उन्होंने बनाया है कि उनको लगता था कि यह बोतों का बटवारा जो होगा वैसी इस्तिती में एक मजबूत भारती जंता पार्टी का मुकावला करना इसना आसान नहीं होगा क्योंकि पिछले 2014 और 2019 के चुनाओ विपक्ष देख चुका था और कॉंग्रेस देख चुकी थी इसके बाद ये पहल होई कि इंडिया घरवंदन का रख्याद है जो ससक्त भारती जंता पार्टी का परास कर पाते हैं या उसको जीत पाते हैं तो ये दितने की बात है लेकिन भारती जंता पार्टी भी अपना एक अजेंडा लेकर चल रही है उन्होंने अपना अलग करेका नारा दिया कि विक्षित भारत संकल पे हमने ले लिया है भारती जन्ता पार्टी दोजार सेतालीस तक देश को पूर विक्षित रास्टरों की कतार में खड़ा करना चाहती है तो वो एक बड़ा गोल दिया है देखते हैं कि इसका क्या प्रवाव होता है अलगी समस्या अपनी जगे हैं मेंगाई और बेदोजगारी बड़ी चरम पर है मेंगाई बहुत जबर दस तरीके से है ताम आदमी का निरवा बड़ा मुश्किल हो रहा है विक्ष देखते हैं कि विपक्षि किस इन जो मुद्रे जो जुलंत समझ्या है उनको किस तरह से लाम ले पाता है तो ये देखने की बात होगी ठीक है राजविंदर जो आप बने रहे अमित भी लगाता बने हुए हैं अमित आपको क्या लग रहा है जो सरह से दस साल भारते जन्ता पार्टी अपना जो कारेकाल है वो देख रही है और साथी दस साल जो कामकाज रहे भारते जन्ता पार्टी ने जो अपता कामकाज है क्या लग रहा है कि वो जो पूरा का पूरा प्रभाव है या फिर यूं कहें कि जो चवी बरकरार है भारते जंता पार्टी की वो जनता जनारदन पर असर डालेगी उसको कुछ प्रभाव पड़ेगा या फिर इस बाद जनता जनारदन बदलाब जहा रही है देखिए साधना सबसे महत्पूर्ण है कि 2014 में भारती जनता पार्टी सत्ता में आई थी उस समय क्या-क्या मुद्दे थे सबसे बड़ा मुद्दा तो देखिए उस समय भरिष्टा चार का था भष्टा चार पर मोन मनमोहन का नारा देया भारते जनता पार्टी ने उस समय कई घोटाले सामने आये थे टू जी घोटाला कभी कौन सा घोटाला कभी कोईला घोटाला कभी कौन सा घोटाला तो ऐसे में कई घोटाले सामने आये और सासात अन्ना का आंदोलन भी देखे जनलोकपाल को लेकर चला तो ऐसे में तमाम जो इस तरह के आंदोलनों के बीच भाड़ते जनता पार्टी का जो है वो सत्ता में आगमन हुआ और उसके बाद उन्होंने भष्टाचार मुक्त प्रशाशन देने का वाइदा किया और उसे एक तरह से कोशिश की कि उसे अमली जामा पहनाये जाए उसमें भाजपा कितनी सक्सेस हुई यह तो चलो जनता भी जानती है और कैसा भी क्योंकि माहोल के हिसाब से जो काफी जो सुधार कुछ चीजों में देखने को भी मिले और कुछ नाकारात्मत बातें देखने को भी मिली लेकिन 2019 में जब दुबारा से परचंड भहुमत मुला मुझतम देखिये पुलवामा अटेक हुआ और उसके बाद बंपर भोटिंग हुई और एक तरह से परचंड भहुमत भारती जनता पार्टी को देने का काम देश की जनता ने किया और उसके बाद 2019 से लेकर 2024 तक का जो सफर भाजपा ने किया भाजपा ने सत्ता में रहते हुए किया उसमें कई ऐसे महत्पुन वाइदे जो जनता से लगातार भाजपा अपने गटन के साथ करते आ रही थी उनके साथ जो मुलते हैं उनके साथ जुड़ गए थे जो माने जाने लगे थे चाहे राम मंदीर की बात करें धारा अनुछे 370 जम्मु कश्मीर से अटाने की बात करें तीन तलाक के मसले की बात करें या इस तरह की कई और जो नारी शक्ति बंदन अधीनियम है तेती प्रतिशत जो आरक्षन की बात है महिलाओं को विदाइका में तो ऐसे कई वाइदे जो है उन्होंने पूरे किये और साथ साथ देश की चबी को अंतरश्टिय स्तर पर मजबूत करने का काम किया इसमें कोई दो राये नहीं है जिससे देश की धरती पर ही जुड़ा जी 21 उसको जो नाम बना तो वो भारत की धरती पर आकर हुआ तो ऐसे में कई ऐसे बाते हुई जिससे देश की का जो गोरव है वो बड़ा इसमें कोई दो राये नहीं है लेकिन कई ऐसे बाते थी जिनमें महंगाई मुदा था बेरोजगारी मुदा था और भी ऐसी कई बाते हैं जिनको लेकर विपक्ष ने बाजबा को घेरने का काम कि लेकिन इन तमाम वाइदों के और देखे जो संकल पत्र और नियाए पत्र जो इस चुनाव में रखा गया वो इस चुनाव में कहीं चर्चा में नहीं आया जो जो चुनाव था वो मुद्दों से भटक गया कई बयान इस तरह के आए चाहे माहुबाद की बात करें मंगल सुत पर मद्दान हो चुका है जनता का मूड क्या रहा क्योंकि कई सीटें ऐसी है जहां दिल्चस्पी बरा मुकाबला देखने को मिला और जैसा कि अभी राजंदर जी भी बता रहे थे कि पूरे देश में भाजपा की जो एक एंडिया की मजबूती को देखते हुए विपक शे पर जो मनोवेग्यनिक बबाव बिरोधियों पर बना दिया था उस चुनोती का मुकाबला इन्डि कडवंदन ने कैसे किया उनकी ओर से भी दावेधारी की जा रही ही है दौसों बक्तर सीटें बहुमत तक पेहुंचने की बात कही जा रहHE है तीन से सीटें लाने की बात की एक चहरा नहीं था जिस पर विश्वास किया जा सके जो परदान मंतरी के रूप में जिसे सामने रखा जा सके इसी बात को लेकर परदान मंतरी निरेंदर मोडी ने भी आरोप लगा ए कि 5 साल में 5 चहरे देखने को मिलेंगे तो इस तरह की तमाम बातों की भी चुनाव हुआ है अब सात्वें चरन का चुनाव है देखिए कल चुनाव पर चार जो है वो 48 गंड के पहले थम जाता है तो कल थम जाएगा उसके बाद एक जून को सात्वें चरन का भी मद्दान हो जाएगा और जो एक्जिट पोल आ बने रहने के लिए और बात्षित करने के लिए है देखिए आखरी चरन का जो चुनाव परचार है वो कल थम जाएगा एक जून को आठ राज्यों की 57 सीटों पर मत्दान होना है सबसे बड़ी दिल्चस्पात यह है इस चुनाव में इस आखरी चरन के चुनाव में कि कई दिगज पीए मोधी समेत कई दिगज ऐसे ही जो मैदान में उत्रे हुए हैं लेकिन इस बीच आप ये देखिए कि लोकसभा चुनाव के आखरी चुनाव परचार है वो कल थम जाएगा इसे के शलते अब देखने वाली बात होगी कि जोतने भी दिगज मैदान में उत्रे ह हुए हैं उनका क्या कुछ प्रभाव पढ़ता है जनता पर